कैसे हैं मित्रों? आज आपके लिए एक कहानी लेके आई हूँ। कहानी है Chudawat MANGI SENANI SIR KAAT DE DIYO KSHATRANI। Rajasthan के इतिहास की वह घटना जब एक राजपूत रानी विवाह के सिर्फ सात दिन बाद अपने शीश को अपने हाथों से काटकर युद्ध में जाने को तैयार अपने पति को भिजवा दिया, ताकि उनका पति नई नवेली पत्नी की खूबसूरती में उलझकर अपने कर्तव्य को ना भूले। हाड़ी रानी, जिसने युद्ध में जाते हुए अपने पति को निशानी मांगने पर अपना सिर काटकर भिजवा दिया था, यह बूंदी के हाड़ा शासक की बेटी थी और उदयपुर मेवाड़ के सलुम्ब ठिकाने के रावत लुणा जी के जी चूड़ावत की रानी थी, जिनकी शादी का गठजोड़ा खुलने के पहले ही उसके पति रावत चूड़ावत को मेवाड़ के महाराणा राज सिंह और औरंगजेब के खिलाफ मेवाड़ के रक्षार्थ युद्ध का फरमान मिला। नई नई शादी होने और अपनी रूपवती पत्नी को छोड़कर रा, रावत चूड़ावत का तुरंत युद्ध में जाने का मन नहीं हो रहा था। यह बात रानी को पता लगते ही उसने तुरंत रावत जी को मेवाड़ की रक्षार्थ जाने व वीरता पूर्वक युद्ध करने का आग्रह किया। युद्ध में जाते समय रावत चूड़ावत पत्नी मोह को नहीं त्याग पा रहे थे, सो युद्ध में जाते समय उन्होंने अपने सेवक को रानी के रनवास में भेजा और रानी की कोई निशानी लाने के लिए कहा। सेवक के निशानी मांगने पर रानी ने यह सोचकर कि कहीं उसका पति पत्नी मोह में युद्ध से विमुख न हो जाए या वीरता का प्रदर्शन न कर पाए, इसी आशंका के चलते इस वीर रानी ने अपना शीश काटकर ही निशानी के तौर पर भेज दिया ताकि उसका पति अब उसका मोह त्याग निर्भय हो अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए युद्ध कर सके। और रावत चूड़ावत ने अपनी पत्नी का कटा सिर अपने गले में लटकाकर औरंगजेब की सेना के साथ भयंकर युद्ध किया। अपने बंधन से मुक्त होकर उन्होंने अद्वितीय शौर्य दिखलाया और वीरतापूर्वक लड़ते हुए अपनी मातृभूमि के लिए वीर गति को प्राप्त हो गए। और दूसरे राजपूतों की भांति वो भी अमर कहानी लिख गए। तो मित्रों, ये कहा, आज उन हाड़ा रानी की जयंती होने के कारण मैंने आपको ये कहानी सुनाई है। आपको ये कहानी कैसी लगी आप अवश्य बताएं और जल बचाएं, साथ ही पेड़ लगाएं और पेड़ों को भी बचाएं।